उबलते हुए पानी में कुछ दही डाल लीजिए। अब आपको लग रहा होगा भला ये कौन सी बेवकूफ़ी की बात हो रही है, उबलते हुए पानी में दही कोई डालता है? लेकिन आप जब ये देख लेंगे तो आप भी कहेंगे चलिए उबलते हुए पानी में थोड़ी सी दही डाल दी जाए, थोड़ी सी सूजी डाल दी जाए। ऐसा क्यों हो रहा है, क्या कर रहे हैं, आपको विस्तार में बताएंगे, क्योंकि हर कोई चाहता है सुबह के नाश्ते में एक नयापन, हर कोई चाहता है एक नया स्नैक्स मिल जाए, एक नया ब्रेकफास्ट मिल जाए, क्योंकि हर रोज़ घर में सुबह उठते ही एक ही बात होती है, आज क्या बनाए नाश्ते में। और एक ऐसी डाउट शुरू होता है कि यार ये नहीं तो वो बना लेते हैं, ये तो कल ही खाया था, इसमें नया क्या है, ये तो परसों ही खाया था। सुबह उठ के हर कोई नई चीज़ खाना चाहता है। आज जिस तरीके से हम सूजी बेसन का मिश्रण दही के अंदर उबलते हुए पानी के अंदर बना के तैयार करेंगे तो आप भी कहेंगे कुछ नयापन तो आ ही गया इस नाश्ते में। थोड़ा कटा हुआ प्याज, धनिया, हरी मिर्ची डाली है, थोड़ी सी शिमला मिर्च है इसमें मिक्स, और इस सारे मिश्रण को मिक्स करने के बाद हल्का सा सेकने के बाद ये जो मिश्रण परफेक्ट तैयार हुआ है, अब ये आपके स्वादिष्ट स्वादिष्ट नाश्ते में चार चांद लगा देने वाला है। हल्के मसाले ज़रूर डाल दीजिएगा, नहीं तो ये फीका लगेगा, इसलिए हल्का नमक, धनिया पाउडर, काली मिर्च, गरम मसाला, लाल मिर्च जो पसंद हो, हल्दी, ये सारी चीज़ें डाल के मिक्स कर लीजिए। स्वाद अनुसार रखिएगा और इसमें थोड़े से मसाले कम रखिएगा। अब ये पूरा का पूरा मिक्स होने के बाद दोस्तों आपको क्या लग रहा है, बेसन और ये सूजी का हलवा बन रहा है, नमकीन हलवा है, उपमा है? नहीं नहीं, ये एक नया नाश्ता है। नया नाश्ता क्या है, ये जो मिश्रण हमने तैयार करा है इसमें थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डालने के बाद इस मिश्रण को करेंगे फटाफट से साइड। पूरा साइड करने के बाद हम दोस्तों इसमें से निकालेंगे कुछ क्यूब्स। वो क्यूब्स कैसे निकालेंगे मैं बताता हूँ। थोड़ी सी पहले हमने चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो डाल दिया है और ये मिक्स कर रहे हैं, और अब इसको गैस के नीचे उतार लेंगे और उसके बाद इसे थोड़ा सा ठंडा होने का इंतज़ार करेंगे। अब इस ठंडा होने का इंतज़ार क्यों करेंगे, ताकि हम इसकी बॉल्स बना सकें। अब ये बॉल्स क्यों बनाएंगे, क्योंकि एक ये नया नाश्ता है। मैं आपको बार बार दोहरा रहा हूँ, अगर आपने एक बार ये नाश्ता कर लिया ना तो आप भी कहेंगे कि भाई वाह, इतनी नई नई चीज़ें कहाँ से लाते हो भाई। तो अब आपको इसको सेकने के बाद गैस से उतार लेना है और ठंडा होने के बाद जैसे मैंने आपको बताया था, इसकी हम कुछ, आप किसी भी शेप में, चौरस शेप ले लीजिए, गोल टिक्की की शेप बना लीजिए। अब वो बने कैसे, ये अब जब जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा ना तो हार्ड होता चला जाएगा, और जैसे जैसे हार्ड होता चलता जाएगा इसकी शेप बनानी बेहद आसान होती चली जाएगी। देखिए अब ये हार्ड हो गया तो इसकी शेप बन गई। तो अब आपको इसकी टिक्की बना लीजिए, क्यूब्स बना लीजिए, बॉल्स बना लीजिए, कैसे भी बना लीजिए, कटलेट्स बना लीजिए, समझ लीजिए कटलेट्स बन गए। अब इसमें हम थोड़ी सी चीज़ की स्टफिंग कर सकते हैं, पनीर डाल सकते हैं, या फिर आप इसको कुछ नयापन और देना चाहते हैं तो चीज़ ना डाल करके आप इसमें आलू की स्टफिंग भी कर सकते हैं। हमने ये मोज़रेला चीज़ डाली अंदर और ऐसे फोल्ड कर दिया। पनीर भी डाल सकते हैं, उससे भी बेहद अच्छा लगता है। और जब हम इसको अभी सेकने के बाद आपको दिखाएंगे ना, अंदर मेल्ट इन अ माउथ ऐसी बढ़िया चीज़, मोज़रेला चीज़ खींची खींची चली आएगी। आप कहेंगे भाई आज तो हमें यही खाना था, यही पकवाना था, यही शानदार चीज़ थी। देखो चीज़ डालने के बाद इसका स्वाद ही बहुत बढ़िया आता है।
तो ये नया ब्रेकफास्ट आपको कैसा लग रहा है, इसको फटाफट सेकते हैं पैन में ऑयल डालने के बाद और आपको दिखाएंगे कि ये कितना अच्छे से भुना जाता है, कितना अच्छे से तैयार होता है। बहुत लेस ऑयल में बन के तैयार होता है और सुबह के नाश्ते की हमारी एक बेसिक रूटीन सी बन चुकी है। तो इसको सेकने के लिए हमने बहुत कम नॉन स्टिक ऑयल डाला है, नॉन स्टिक पैन में ऑयल, और ये टिक्की जो हमने कटलेट बना के तैयार करे थे इन्हें रख रहे हैं। और जैसे ही सिक जाएंगे आपको दिखाएंगे मोज़रेला चीज़ जिस तरीके से मेल्ट होके इसमें खिंची चली आएगी, नगेट्स की तरह लगेगी कुछ। तो ये हमारी ख़ास रेसिपी हमने आपको बताई, कैसी लगी है आपको बताइएगा। और ये सूजी और बेसन से है तो ये ज़्यादा इसमें टेस्टी भी बहुत अच्छी लगेगी क्योंकि इसमें सूजी और बेसन दोनों नयापन है, वेजीज़ है। तो ये पक पक के तैयार हो गई है। इसकी एक साइड दूसरी साइड पलट लेते हैं। आप कहाँ से देख रहे हैं वीडियो ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। और ये हमारे परफेक्ट एकदम कटलेट्स तैयार हैं। आशा करता हूँ आपको ये कटलेट्स पसंद आई होंगी क्योंकि ये बढ़िया बन के तैयार हुई हैं। और इसको एक कटलेट को, किसी भी चीज़ी कटलेट को हम एक बार नगेट्स को तोड़ के दिखाएंगे ताकि आपको इसके अंदर की मेल्ट चीज़ भी दिखाई दे, वो कितनी बढ़िया बनी है। और आप आज ही ट्राई करिए इसको, तभी आपको पता चलेगा कि कितनी ये अच्छी रेसिपी बन के तैयार होती है। तो ये पूरी प्लेट भर ली है हमने अपनी और ये मुंह में पानी आ गया, सच बता रहा हूँ यार। अब नहीं वेट कर रहा, मैं चाय बनवाता हूँ और इसे खाता हूँ क्योंकि बहुत ही यम्मी लग रहा है देख के ही। और वेजीज़ का ना स्वाद भी बहुत ही अच्छा आने वाला है इसमें से। तो ये देखिए friends, melt in mouth cheese के साथ मोज़रेला चीज़ का खिंचाव इसके अंदर, और ये मेरे अब पेट के अंदर भाई, वाह भाई वाह। चलिए फ्रेंड्स मैं चलता हूँ, इंतज़ार नहीं हो रहा है। आप भी बनाइए, खाइए और अच्छा लगे तो हमें ज़रूर बताइएगा। Bye bye friends, take care.